Diabetes माने मधुमेह, माने शुगर। क्या आप diabetes से पीड़ित हैं, शुगर से पीड़ित हैं? अगर हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, बहुत ही ज़बरदस्त है। आज मैं बताऊंगा आपको शिलाजीत की गोली बनाने का उपाय, जिसे बोलते हैं आयुर्वेद में शिलाजित्यादि वटी। इस वटी को, इस टैबलेट को, इस गुटखा को, इस गोली को खाने से आपकी शुगर कंट्रोल रहेगी, ठीक है। पेशाब में धातु आना बंद हो जाएगा, पेशाब में शक्कर आना बंद हो जाएगा, पेशाब में धातु पेशाब में धातु आना बंद हो जाएगा, पेशाब में शक्कर आना बंद हो जाएगा। आप, आपके जो गुर्दे हैं बार-बार पानी फेंकते हैं, आपको बारह पेशाब की बारंबारता, तो बार-बार पेशाब आना भी आपका ख़त्म हो जाएगा। बहुत ही आसान सा ये उपाय है। क्या करना है मैं बता देता हूँ आपको। शिलाजित्वादि बटी बनाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लेना है त्रिभंग भस्म या बंग भस्म ले सकते हो, लेकिन त्रिभंग भस्म लेना आप, ठीक है। त्रिभंग भस्म आपको चाहिए होगी तीन ग्राम, या आप ले सकते हो दस ग्राम, दस ग्राम ले लो, कम मत लो। दस ग्राम त्रिभंग भस्म ले लो और पंद्रह ग्राम, पंद्रह ग्राम की मात्रा में शिलाजीत ले लो, ठीक है। और दस ग्राम नीम की सूखी हुई पत्तियों का पाउडर ले लो, नीम की पत्तियां ताज़ा सुखाकर और उनका पाउडर बना लो, ठीक है। तीन चीज़ें आपको लेनी है सिर्फ। त्रिभंग भस्म आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएगी, पंसारी की दुकान पे नहीं मिलेगी आपको, आयुर्वेद जहाँ टैबलेट मिलती है वहाँ मिल जाएगी आराम से, ठीक है। कहीं भी मेडिकल पे स्टोर पे मिल जाएगी, या ऑनलाइन मंगा लेना यार, हमसे मंगा लेना ना मिले तो। त्रिभंग भस्म, शिलाजीत, त्रिभंग भस्म दस ग्राम, शिलाजीत पंद्रह ग्राम और नीम की पत्तियां दस ग्राम। इन सब औषधियों को लेकर शिलाजीत को पहले पीसो, त्रिभंग भस्म में मिक्स करो। मिक्स करने के बाद ऊपर से जो पाउडर है, आपने नीम की पत्तियों का पाउडर बना के तैयार किया है, उसको उसमें डाल दो और मिक्स कर दो, ठीक है। डालकर मिक्स करने के बाद आपको, आपको क्या करना है, इसमें हल्का पानी डालना है। हल्का पानी डालने के बाद छोटी-छोटी गोलियां बनाकर तैयार कर लो, चने के बराबर, ठीक है। छोटी-छोटी छोटी-छोटी गोलियां बनाने के बनाकर तैयार करने के बाद अब आपको क्या करना है, जिन लोगों को ज़्यादा शुगर की समस्या होती है, बार-बार पेशाब की समस्या ज़्यादा आती है, तो चार-चार गोलियां इनमें से, चार गोलियां सुबह, चार गोलियां शाम को, सा दोपहर, सुबह, दोपहर, शाम और रात, चार बार, चार बार आपको चार-चार गोलियां लेनी है, या आप तीन बार ले सकते हो, ठीक है, सुबह, दोपहर, शाम।
तो गुनगुने पानी से ले सकते हो, दूध से ले सकते हो। गुनगुने दूध से लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जल्दी लाभ मिलेगा। तो शुगर की जो समस्या वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, पेशाब में धातु आता है वो भी ख़त्म हो जाएगा आपका, और आपको बार बार पेशाब की समस्या है वो भी आपकी ख़त्म हो जाए। मतलब कुल मिला के सारी समस्याएं आपकी ठीक हो जाएंगी इस नुस्खे से। तो अगर अच्छा लगा हो इस ये नुस्खा आपको तो मेरी वीडियो को लाइक करना करना मत करना, ठीक है। फिर चलता हूँ, मिलूँगा फिर अगली वीडियो, ठीक है, चलता हूँ, फिर मिलूँगा अगली वीडियो में। तो धन्यवाद, ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का। नमस्कार।